किसान भाईयों ग्याहों की फसल से बंफर उत्पादन लेने के लिए हमें किसी अच्छी वैराइटी का सेलेक्शन करना चाहिए क्यों किसान भाईयों जब हम ग्याहों की फसल को लगाते हैं और किसी अच्छी वैराइटी का हम सेलेक्शन करते हैं यदि हम variety का selection अच्छे तरीके से कर रहे हैं तो हम उससे सांदार बढ़िया उत्पदल ले सकते हैं और कम से कम लागत में ले सकते हैं यदि हमारी फचल अच्छी होती है तो हमारी philosophy भी हमारी फचल को देखते हैं और चार लोग पूछते हैं कि आपने कौन सी variety लगाई है तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको चार ऐसी variety बताऊंगा जिनने लगा कर आप अपने ग्याओं की फचल से बढ़िया और सांदार उत्पदल ले सकते हैं और कम से कम लागत में ले सकते हैं तो इनकी बारे में किसानवाई है मैं आज आपको पूरी जान कर दूँगा कि आप इन variety को कब से कब तक बो सकते हैं इनकी बुआई के लिए कितने बीच की आवसकता पड़ेगी इन variety की फसल है और कितने समय में पकर तयार हो जाती है और फकरने के बाद ये variety हमें कितनी पैदावार दे कर जाती हैं और इन variety के अंदर कौन-कौन से रोग आते हैं और क जो भी वीडियो को देख रहे हैं वो अपने प्यारे प्यारे हातों से वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने तो आप मार्किट से जब भी बीज लेने जाएंगे और आपको पहले से बारे में पता होगा जानकर होगी कि ये variety ऐसी होती है ये इतने हमें पगजाती है इसे इतनी पैदावार मिलती है तो आप अपनी मर्जी से बीच का सेलेक्शन कर सकते हैं आपको जरूरत नहीं दुकानदार से बुज़ने कि हमें कौन से variety लगानी है अपको केवल देखना है कि variety ओर लोकल है दाना कटा या फटा तो नहीं है किस किसानवाई हमने अपनी पिछली वीडियो में जो जानकरी दी है और सिरी राम सूपर 303 यानि DBW 303 DBW 187 इन variety के वारे में किसानवाई हो हमने पूरी जानकरी दी है यदि आप इन दोनों से कोई सी लगान चाते हैं तो आप पिछली वीडियो को देख सकते हैं उस पर जानकर आपको पिरतियक दुकान पर इसका वीज मिल जाया किसानवाई हो यदि हम इसकी बुवाई की समय की बात करें तो आप इसकी बुवाई नमंबर से स्टार्ट कर सकते हैं और 25 दिसंबर तक आसाने से लगा सकते हैं यदि हम बुवाई के लिए बीजदर की बात करें तो आप सिर्फ आप 25े कि बिए औरें को आप 20 कि मातरा 40 किम प्रतियक यां ये भात करें तो आप वीज़की मातरा 50 kg पिर्थी एकर ले के सनवाई हो इस वेरेटी के अंदर कोई 20 रोग नहीं आता है और किसी भी पिरकार की मिट्टी में के सनवाई हो हम इसे लगा सकते है अफ़ात पिर्थी एक मिट्टी के लिए और अनुकूल है तो आप इस वाराइटी का सिलक्षिन भी कर सकते हैं दूसरी वाराइटी की बात करें किसानवाईओ यह वाराइटी हमने रखी है स्री राम सूपर 272 काफी पोपुलर वाराइटी की सानवाईओ और पिछले साल इस वाराइटी ने बहुती सांदर और बढ़ी होत पादन दिया है किसान वायू यदि हम इसकी बुवाई के समय की बात करें तो आप इस वाराइटी को नमबर से स्टार्ट करके 25 दिसंबर तक लगा सकते हैं किसान वायू यदि हम इसकी बुवाई के लिए बीजदर की बात करें तो यह हमें लगवक 30 से 35 कोंटल प्रतियक की पैदावार देकर जाती है किसानवाई हो आप इस वाराइटी का सेलक्षिन भी कर सकते हैं किसानवाई तीसरे नमबर पर हमने वाराइटी रखी हैं यह हमने रखी है किसानवाई हो एक नमबर से 30 दिसमबर तक असान इसकी वाई कर सकते हैं किसानवाई के लिए पात करें तो आपको लगबर चालिस से 45 किलोग्राम प्रति एकर के जाथा कर सकते हैं इस वाराइटी का नदर को रोगने आते हैं और यहां आपको लगबर तीन से चार से करने का सकता पथ किसीफी पिरिका लगा सकते किसे हम 24टे एकमद कर सकते ल, सानवायों, यह वैर्यटी बहुती शांदर रूतर रहा लागत में यह चल झाती है, यह इस फार्टी का als advocating बाली और बाली का नबीर मोटी आती है, यदि हम इसकी वाराइटी के बुवाई करने के समय के बात करें तो आप इस वाराइटी के फचल पकने के समय के बात करें तो यह वाराइटी लगभख 120 दिन में पकर तयार हो जाती है यह दिमस की पैदावार की बात करें तो तीश कोंटल प्रती एकर की यह पैदावार देकर जाती है किसान वाई हो तो आप इन चारो वाराइटी में से कोई सी वाराइटी का सेलक्षिन कर सकते हैं और गयाओं की फचल लगा सकते हैं यह दो चैनल पर दे रखाए अप वहां से लेसकते हैं और अपने फाट्य के बारें कोई बिजयानकारी प्रत्प्राप्र कर सकते हैं यदि मेरे द्वारा देगे जनकारी आपको अच्छ लगी हो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें शेल करें और चैनल को जुरूर सब्सक्राइब करें थैंक्स फर वाचिंग माई वीडियो